Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो निकाल रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं चाय की, और बात करेंगे चाय के स्टॉक की, और कुछ समझेंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। और चाय पर Focus, देखिए Focus हम बात कर रहे हैं चाय का स्टॉक ये क्यों Focus में आया। जब आप इसका प्राइस सेक्शन देखोगे तो आप भी रिलेट कर पाओगे, चीजों को समझ पाओगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ये कहूंगा कि ये सीरीज आपको बस पैरामीटर्स देती है कि किस किस पैरामीटर से माइंड को, ब्रेन को ट्रेन करना है, लेकिन ब्रेन को ट्रेन करने की बहुत जरूरत है, वो डेटा सेट आपको प्रैक्टिस देगी। तो इसलिए ये पैरामीटर्स तो आपने देख लिए क्या क्या पैरामीटर वाइज ट्रेन करना है, लेकिन जो प्रैक्टिस है वो एक्चुअल डेटा आपके ब्रेन तक पहुंचाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्निकली आपके सामने बात कर रहा हूं, अगर आप टेक्निकली थोड़ा चीजों को समझो तो आज की डेट में अगर मैं एक एग्जांपल आपके सामने रखता हूं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, वहां पे जब हम मॉडल्स को ट्रेन करते हैं, यानी कि एआई मॉडल्स को ट्रेन करते हैं, तो उसको क्या देते हैं, डेटा सेट। वो डेटा उसको प्रोवाइड करते हैं ताकि उस डेटा के बेसिस पे वो अपनी माइंड का एक, एक अपना, मैं कहूंगा माइंड एक अपना डिसीजन बना पाए। तो ये, ये कहां से थ्योरी निकली है, एक ह्यूमन माइंड को किस तरीके से ट्रेन किया जाता है, उसका एक एग्जांपल मैंने आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के थ्रू दिया। तो लेकिन ह्यूमन ब्रेन को भी, ह्यूमन ब्रेन को भी क्या चाहिए, ट्रेन करने के लिए डेटा सेट चाहिए। तो इसलिए प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपने अपने जीवन काल में अब तक ये समझा होगा, देखा होगा कि जब आप किसी चीज को प्रैक्टिस करते हो तो माइंड ऑटोमेटिकली वो चीज, वो एक्शन लेने लग जाता है। तो इसलिए प्रैक्टिस ही सब कुछ है। तो आप ये तो जस्ट प्राइस एक्शन की सीरीज आपको पैरामीटर्स पहुंचाएगी कि भाई कौन कौन से पैरामीटर पर आपको ट्रेन करना, लेकिन ट्रेन बहुत, और जब आप प्रैक्टिस करोगे तो वो पैरामीटर के अलावा बाकी चीजें भी आपको समझ में आएंगी। आप खुद देखोगे, एनालाइज करोगे तो बहुत सारी चीजें सीखोगे। तो इसलिए प्रैक्टिस जरूर करें। आज जिस स्टॉक की हम चर्चा करने वाले हैं उसका नाम है जयश्री टी। क्यों चर्चा में, बहुत छोटा स्टॉक है, कोई बड़ा स्टॉक नहीं है। साढ़े तीन सौ करोड़ का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन है, एक सौ इक्कीस का मात्र प्राइस है। आप अगर देखो तो बीस परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन ये स्टॉक रडार में क्या है, देखिए कोई भी स्टॉक जब हमारे सामने रडार में आता है तो उसका मेजर कारण होता है उसका प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन के बिना वो स्टॉक हमारी रडार में आता नहीं है। तो अगर मैं इस जयश्री टी को देखूं तो कोविड के टाइम पे इसका जो लो पॉइंट था वो बीस बाईस रुपए के आसपास था। एक बेहतरीन रैली इसने दी और उस रैली में अगर फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को देखोगे तो आपको इंपल्स करेक्शन का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो आप देखिए क्या जबरदस्त ये रैली थी। लेकिन उसके बाद आप देखो पिछले कुछ टाइम से एक बेहतरीन करेक्शन चल रही है। करेक्शन के बाद आप अगर इसको सिचुएशन को देखोगे तो एक पॉजिटिविटी सी आपको देखने को मिल रही है। तो हम बड़े टाइम फ्रेम वाइज, ये मंथली का टाइम फ्रेम वाइज है, बड़े टाइम फ्रेम वाइज जो है इसके करेक्शन में है।
करेक्शन रिजॉल्व हो रही है और एक नई रैली स्टार्ट हो रही है, एक नया लेग स्टार्ट हो रहा है। कुछ इस तरीके से अगर हम देखें कि इसकी सिचुएशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल रही है, जो कि प्राइस एक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है। अब हम छोटे टाइम फ्रेम पे इसको जाएंगे, इसको समझने की कोशिश करेंगे क्या कुछ यहाँ पे चल रहा है। तो फिलहाल आप देख सकते हो क्लियरली कैसी सिचुएशन है। अब मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा, एक और नई लर्निंग यहाँ पे रखेंगे और उस नई लर्निंग वाइज इसको समझने की कोशिश करेंगे। वीकली का चार्ट है और वीकली चार्ट पे अगर कोई स्टॉक 200 SMA के इर्द गिर्द इस तरीके से सपोर्ट लेता है तो वो स्टॉक हमारी रडार में हमेशा रहता है, वो स्टॉक को हम इग्नोर नहीं कर सकते। आप क्लियरली देख सकते हो कि अगस्त के टाइम फ्रेम पे इसने अपना ये जो डाउन ट्रेंड का 1 2 3 4 वाला रिजेक्शन दिया था वो ब्रेक किया था और उसके बाद ये पुल बैक आया। पुल बैक अभी मूव स्टार्ट हुआ है, देख रहे हो ना, बड़ी रैली देख सकते हो, पूरी करेक्शन, ये वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट, पुल बैक और अभी एक नया लेग, क्योंकि अभी हम छोटे टाइम फ्रेम के तो बात नहीं कर रहे, बड़े टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं। जयश्री टी ये स्टॉक का नाम है, ऑलरेडी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। अगस्त में जब ये ब्रेक हो रहा था तो भी हमने इसके बारे में काफी डिटेल में चर्चा करी थी यहाँ पे जयश्री टी और सितंबर 20 और अगस्त सितंबर के टाइम पे। और उसके बाद आप अगर मैं यहाँ पे जयश्री टी को देखूं तो आप देखोगे, अब मैं एक और लर्निंग, देखिए देखिए हर वीडियो एक लर्निंग के लिए हम आपके सामने लेके आते हैं। अभी एक और लर्निंग यहाँ पे देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। अभी हम एक बुलिश साइड में तो पहुंच चुके हैं, अब वीकली पे एक और नई लर्निंग के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो जरा ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना। इस लेग को देखो, एमईसीडी के इस लेग को देखो, देख रहे हो, फिर एक जंप आता है, फिर ये नेक्स्ट लेग बनता है, जंप आता है, नेक्स्ट लेग बनता है, फिर एक जंप आता है, नेक्स्ट लेग बनता है, ठीक है, फिर एक फॉल आता है, नेक्स्ट लेग बनता है। ऑल्दो ये फॉल थोड़ा सा इक्वल लो या हल्का सा नीचे है तो ये हल्का ऊपर है, तो एक डाइवर्जेंस का सिचुएशन बन गया। फिर एक रैली आपको देखने को मिलती है, ये देखिए अब आप एक पॉजिटिविटी, यानी कि ये जो इनिशियल लेग था ये हो गया हमारा एंट्री वन जिसको हम कहते हैं, ठीक है, point number one, point number two, point number three जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेकिन फिर से बढ़िया करेक्शन आती है, आप देख सकते हो कि अब जो है ये नेक्स्ट लेग के लिए तैयार हो रहा है। तो कहीं ना कहीं आप देखिए किस तरीके से हमने एमएसीडी का यूज करके प्राइस एक्शन बनाने की कोशिश की है। यहाँ पे जो प्राइस एक्शन आप ऊपर देख रहे हो एमएसीडी में एक पॉजिटिव मोमेंटम में ये करेक्शन है, यानी कि जो हमने अभी रिसेंटली आपको बात करी थी कि करेक्शन ड्यूरिंग द मोमेंटम, और वो कितनी खतरनाक थी वो आपने स्पार्क यानी कि सन फार्मा एडवांस में देखी होगी। और सन फार्मा एडवांस हमारा अभी रिसेंटली यानी कि दिसंबर एंड का वो वीडियो था, उसको जरूर देखें, वो आप देख सकते हो, रिलेट कर सकते हो, जरा देखिए। लेकिन क्योंकि हम बड़े टाइम फ्रेम वाइज इसमें जा रहे हैं तो बड़े टाइम फ्रेम में क्या होता है कि भाई आपके टारगेट्स थोड़ा दूर के होते हैं। अगर मैं इसी स्टॉक को देखूं, अगर आपने इस स्टॉक को जल्दी समझ के मान लो आपने 110, अभी तो 120 के आसपास है, इन लेग पे कहीं पे भी एंट्री अगर बनाई हुई है किसी भी टाइम फ्रेम पे, तो आप सिचुएशन देखोगे तो जोन क्या है, ये जोन है, यहाँ पे उम्मीद होगी अगली करेक्शन कंसोलिडेशन की, अगर ये रैली यहाँ पे जाती है तो इन लैक्स को होते हुए छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे भी एक काइंड ऑफ आप छोटा करेक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हो, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम पे ये इंपॉर्टेंट टारगेट जोन है, क्योंकि एक बड़े वॉल्यूम के बाद एक म्यूटेड करेक्शन आपको देखने को मिल रही है, कई महीनों की करेक्शन ये है। तो चलिए यहाँ पे हम रिलेट करने की, समझने की कोशिश कर रहे हैं। हमने वीकली डाइवर्जेंस को यहाँ पे समझने की कोशिश करी, एमएसीडी का एग्जांपल लिया और एक नेक्स्ट लेवल। अब आरएसआई की बात करते हैं। आरएसआई में रेंज शिफ्ट की थ्योरी एंड्रू कार्डवेल जी की अगर आपने अभी तक नहीं समझी, देखिए तो प्राइस एक्शन की सीरीज में जाके उसको देख सकते हो, समझ सकते हो कि पहले हम बिल्कुल नीचे साइड में थे, बेरिश साइड में थे। अब वापसी जब ये सितंबर अगस्त में रैली देखने को मिली, उसके बाद आ, आप वीकली पे देख सकते हो आरएसआई ने गियर चेंज कर लिया है। थोड़ा देखिए बड़े टाइम फ्रेम की जब करेक्शन होती है तो थोड़ा टाइम लगता है। आप खुद देख सकते हो लास्ट जो हाई पीक था जुलाई 2021 में बनाया, आप कहाँ गया 2024 का स्टार्ट हो चुका है, तो दो ढाई साल इसको हो चुके हैं। एक बढ़िया रैली की उम्मीद अब जयश्री टी में क्या लगाई जा सकती है, तो चलिए देखेंगे डिटेल में, समझने की कोशिश करेंगे। उम्मीद तो बहुत है इस स्टॉक से, क्या ये उम्मीद पे खरा भी उतरता है या नहीं उतरता, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट तो देखिए risk management last swing low अगर देखा जाए तो 91 का है, उससे लास्ट स्विंग लो जो है वो आपका 86 का, और सबसे बॉटम पे जो स्विंग लो है वो 75 के अराउंड का है। तो ये स्विंग लोज हमारे लिए क्या काम करते हैं, रिस्क मैनेजमेंट का। जो इमीडिएट स्विंग लो है वो ऑलमोस्ट 91 92 के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। तो हमेशा पोजीशन साइज देखिए, जब बड़े टाइम फ्रेम में जाते हैं तो पोजीशन साइज को कम करके रिस्क को मैनेज किया जाता है ताकि आप लंबी दूरी तक उसको होल्ड कर पाओ। अगर बड़ा पोजीशन साइज होता है तो थोड़ा टफ होता है लंबी दूरी तक होल्ड करने में, क्योंकि ये मेंटल बैरियर का काम करता है। वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस सेक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.